Hello friends, competition community के SSC, CGL और CHSL programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं जनरल साइंस के हमारे फिफ्थ लेक्चर को, जो रिलेटेड होगा केमिस्ट्री से। और आज का हमारा टॉपिक रहेगा that is about the acid base and some miscellaneous facts. अम्ल क्षार और कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर आज का सेशन रहेगा, जिसमें कि कुछ ऐसे पॉइंट्स हम कवर करने वाले हैं जो आपके SSC exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो देखते हैं सबसे पहले स्टार्टिंग में एसिड और बेस को। तो ये स्केल आपको नजर आ रही होगी, ये है एक ऐसा स्केल जिसे हम कहते हैं पीएच स्केल, जिसमें कि किसी भी ऐसा कंपाउंड सॉल्यूशन की हम उसके पीएच वैल्यू को हम क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, मापन कर सकते हैं। पीएच का मतलब क्या है? पीएच इस प्रकार लिखा जाता है, potential of hydrogen, hydrogen ion की सांद्रता हम कह सकते हैं। इस स्केल को डिस्कवर किया था सोरेनसन साहब ने, साइंटिस्ट हैं सोरेनसन, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ईयर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन 1909 में डिस्कवर किया था उन्होंने। सो ये पीएच स्केल की सबसे खास बात हमको समझनी है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं 0 से लेके 14 तक की वैल्यू होती है इस पीएच स्केल में, जहां पे हम ठीक एग्जैक्ट 7 पे हम इसे क्या कर सकते हैं, न्यूट्रल कह सकते हैं। ये क्या है, न्यूट्रल। ये ना एसिडिक होगा ना बेसिक होगा। जिसकी वैल्यू केवल 7 हो वो क्या होगा, न्यूट्रल होगा या उदासीन होगा। और जिसकी वैल्यू अबव 7 होगा तो उस सॉल्यूशन या कंपाउंड की को क्या है, उसका नेचर होगा बेसिक। क्या होगा, बेसिक या क्षारीय। बिलो 7 होगा तो वहां पे हम क्या देखते हैं, वो है आपका एसिडिक, एसिडिक। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। डिस्कवर बाय सोरेनसन इन 1909, ठीक है। और for measuring of pH value, pH value मतलब पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन या हाइड्रोजन आयन की सांद्रता हम कह सकते हैं। और क्या खास बात है कि जब हम इसमें 7 एग्जैक्ट वैल्यू मिलती है तो वो न्यूट्रल होता है, अबव 7 बेसिक होता है, बिलो 7 क्या होता है, एसिडिक होता है। तो यहाँ पे हमको समझना है कि जैसे जैसे हम देखते हैं 7 से ऊपर, मान लो बेसिक वाला जब किसी कंपाउंड या सोल्यूशन को देखते हैं तो उसमें हाइड्रोजन आयन डिक्रीज होता है और एसिडिक में हाइड्रोजन आयन इंक्रीज होता है, ठीक है। बस ये याद रखिएगा। बाकी इससे रिलेटेड जो एग्जाम में और जो फैक्ट है वो यहाँ से स्टार्ट होते हैं। एसिड किसे कहते हैं, तो देखते हैं एसिड क्या होता है। तो एसिड या अम्ल देखते हैं। सबसे पहले अम्ल वो पदार्थ होता है जो क्या होता है, स्वाद में खट्टा होता है, सॉर टेस्ट होता है इसका, ठीक है। ये बातें आपको समझनी है। और इसका पीएच वैल्यू अभी हमने देखा बिलो 7 होता है। ये किसी भी मेटल से के साथ रिएक्शन करेगा तो हाइड्रोजन गैस जो है एमिट करेगा, ठीक है, रिलीज करेगा। सीधा सीधा बात समझो, ये थर्ड पॉइंट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये स्वाद में खट्टा होता है, ये इसका वैल्यू बिलो 7 होता है। और जो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग जो एसिड होता है वो इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी उसकी बहुत हाई रहती है क्योंकि वो पोलराइज हो जाता है, ठीक है। मतलब ये स्ट्रॉन्ग एसिड की बात की जा रही है। और जब एक एसिड को एक बेस के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है? सॉल्ट बनता है, ठीक है, याद रखिएगा, और वाटर भी बनेगा। अगर हम इसका लिटमस टेस्ट देखते हैं तो लिटमस जो पेपर होता है, जो बेसिकली किससे मिलके बना होता है? लाइकेन नाम के एक प्लांट से मिलके बना होता है। लाइकेन एक प्लांट होता है, ठीक है, जो एल्गी और फंजाई का क्या है, सिम्बायोटिक रिलेशन वाला एक प्लांट है। तो जिसमें क्या देखते हैं कि लिटमस इसी से पेपर, लिटमस पेपर इसी लाइकेन से मिलके बना होता है। वो एसिड जो होता है वो रेड को, नीला को लाल कर देता है। एसिड क्या कर देता है? नीला को लाल कर देता है। मतलब आप समझ पाए क्या, नीला लिटमस है उसमें एसिड डाले तो वो रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और अगर बेस कहेंगे तो बेस में क्या है, रेड लिटमस को पर हम बेस डालेंगे तो वो नीला कर देगा, ठीक है। इस प्रकार अ नी ल से आप याद रख सकते हैं, अम्ल नीला को लाल करता है, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी, बहुत सिंपल सिंपल पॉइंट है, लेकिन यहाँ पे हमको इन सभी पॉइंट को जानना जरूरी है, ठीक है। अब कुछ एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि कौन सा फ्रूट में कौन सा एसिड पाया जाता है, या डिफरेंट अलग अलग एग्जाम्पल दिए होते हैं, तो गिवन एग्जाम्पल में कौन सा एसिड मिलता है, तो समथिंग लाइक that. यहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट्स को हम कवर करने की कोशिश कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे एसिटिक एसिड, विनेगर जिसे हम कहते हैं, विनेगर में क्या होता है? एसिडिक एसिड होता है, ठीक है। फॉर्मिक एसिड क्या होता है? चींटी का जो डंक होता है, ठीक है, जहां पे वो काटता है तो वो जो दर्द होता है that is because of formic acid, formic acid होता है उसमें, ठीक है। Then citric acid, जितने भी सिट्रस फैमिली है जैसे कि लेमन, ऑरेंज, मौसम्बी वगैरह ये सब चीज़ें हैं। Then lactic acid, lactic acid किस में होता है? कर्ड या फिर मिल्क में। ऑक्जेलिक एसिड पालक में होता है, ठीक है। एस्कॉर्बिक एसिड, उसको भी विटामिन सी कहते हैं, वो है आंवला और जितने भी सिट्रस फैमिली है। टार्टेरिक एसिड है ना, टार्मेंट, ग्रेप्स और कच्चे आम में होता है, ठीक है। बेंजोइक एसिड जो होता है ग्रास, जितने भी लीफ वगैरह और यूरिन में भी क्या है, बेंजोइक एसिड का होता है। एक्चुअल में यूरिन में यूरिक एसिड भी होता है, ठीक है, लेकिन कुछ मात्रा बेंजोइक एसिड का भी होता है। ग्लूटामिक एसिड किस में होता है? वीट में होता है, गेहूं में होता है। तो ये जो इधर देख रहे हैं आप टाइप्स ऑफ एसिड और इधर the source of acid, तो ये दोनों चीजें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये चीज बातें याद रखनी है, ठीक है। ये बातें सभी क्लियर हो गई। आगे बढ़ें तो आगे बढ़ते हैं हम कि कुछ नेचर में कुछ ऐसे जो डेली यूसेज वाले या डेली हम जिसके कांटेक्ट में रहते हैं वो सभी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो इसमें भी ये होता है कि इसका पीएच वैल्यू कितना होता है, या कई बार नेचर पूछ देगा, तो नेचर पूछेगा तो बिलो 7 तो एसिडिक और अबव 7 तो बेसिक, इसी समझ सकते हैं। तो जब यहाँ पे इस पॉइंट को देख रहे हैं आप, इधर क्या है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं और इधर क्या देख रहे हैं, इसके पीएच वैल्यूज है। जैसे लेमन में क्या अभी हमने देखा सिट्रिक एसिड मिलता है, तो सिट्रिक एसिड का जो है पीएच वैल्यू कितना होता है, 2.2 से लेके 2.4 तक, यानी कि हम कह सकते हैं ये एसिडिक है। विनेगर का अभी हमने देखा 2.4 से लेकर 3.4, इस बीच का कोई भी रेंज आप रख सकते हैं, बस दिमाग में आप बैठाइएगा कि ये बीच का कोई भी एक एवरेज आप वैल्यू ले सकते हैं, है ना। वाइन जो होता है वो भी एसिडिक नेचर का होता है, 2.8 से 3.8। टोमेटो जूस 4 से लेके 4.4, बियर ठीक है इसमें 4 से लेके 5, और कॉफ़ी वो भी एसिडिक होता है देखिए, ठीक है। आपको कॉफ़ी है ना, इस चीज़ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो एसिडिक नेचर होता है 4.5 से 5.5। ह्यूमन का यूरिन जो होता है वो 5.5 से लेके 7.5 तक होता है, मतलब हल्का एसिडिक होता है, कभी कभी वो बेसिक भी हो जाता है क्योंकि 7.5 आप वैल्यू देख रहे हैं। जो सलाइवा होता है वो 6.5 से 7.5। देखो आपकी जो ह्यूमन के माउथ में अगर सलाइवा का पीएच डिक्रीज हो जाता है, मतलब इससे भी नीचे हो जाता है 6.5 से, तो फिर आपकी टीथ का जो है वहाँ पे इरोजन होना स्टार्ट हो जाता है। ये बातें याद रखेंगे, ठीक है। ब्लड का क्या है 7.3 से लेके 7.5, उसका मिल्क का जो 6.4, बस इतना ही याद रखें। तो अब देखते हैं हम आगे कुछ ऐसे फैक्ट को जो एग्जाम में बहुत काम आता है। तो यहाँ पे स्क्रीन में देख रहे होंगे दो इंपॉर्टेंट टर्म है, एक है एक्वारेजिया या अम्लराज कहते हैं और दूसरा होता है एसिड रेन। ये दोनों ही काफ़ी कंसेप्चुअल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए एक्वारेजिया क्या होता है कि अगर इस नेचर में देखते हैं तो तीन सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टाइप के जो एसिड होते हैं, पहला होता है HCl, ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, दूसरा होता है नाइट्रिक एसिड यानी HNO3 होता है, और तीसरा होता है H2SO4, ठीक है। ये तीनों को हम pH value के बेस पे अगर हम मेजर करें तो सबसे ज़्यादा pH value किसकी होती है, HCl hydrochloric acid की होती है, फिर नाइट्रिक एसिड की होती है, फिर सल्फ्यूरिक एसिड की होती है। तो जो दो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हैं इनका अगर हम 3:1, ठीक है, 3:1 का जो हम मिक्सचर बनाते हैं, यानी कि एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें कि 3 पार्ट किसका हो, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का हो, 1 पार्ट किसका हो, HNO3 nitric acid का हो, तो ये जो आपका सॉल्यूशन बना ये होता है एक्वारेजिया। एक्वारेजिया मतलब अम्लराज, अम्लों का राजा, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, आपको सोना प्लेटिनम जैसे हार्ड चीज़ को ये भी गला सकता है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। एक्वारेजिया से दो क्वेश्चन पूछा जाता है, पहला कि किस किस का मिक्सचर होता है, HCl plus HNO3 का होता है, और इसका रेशियो भी पूछा जा सकता है। याद रखेंगे HCl ज़्यादा स्ट्रांग होता है, उसका 3 पार्ट होता है। क्लियर हो गया आप सभी को।
दूसरा है एसिड रेन। एसिड रेन जिसकी पीएच वैल्यू 5.6 से कम हो या एटलीस्ट 5.6 भी हो, तो उसको उस प्रकार के जो वर्षा के जल को, है ना, यानी कि जो रेनफॉल होता है, अगर उसका पीएच वैल्यू 5.6 या उससे नीचे है तो उस केस में हम उसे क्या कहते हैं, एसिड रेन कहते हैं। तो पहली बात यहाँ याद रखेंगे कि ये जो पीएच जो होता है, पीएच वैल्यू 5.6 होता है, है ना, तो ये इसमें क्या होता है, तीन प्रकार के ऐसे एसिड बनते हैं। ये तीनों एसिड बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे तीन एसिड बनता है। जैसे कि एटमॉस्फेयर में क्या है, पानी है, वाटर वेपर है कि नहीं, जलवाष्प। तो एटमॉस्फेयर में जो क्या होता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, इसके साथ रिएक्शन करके क्या बना देगा, HNO3 बना लेता है, तो ये पहला एसिड बन जाता है। दूसरा, अगर फिर ये H2O जो होता है वो किसके साथ रिएक्शन करता है, ये सीधा एटमॉस्फेयर में और क्या चीज़ है, सल्फर डाइऑक्साइड है, इसके साथ रिएक्शन करेगा तो H2SO4 बनाता है, ठीक है। और क्या है, एटमॉस्फेयर में एक और चीज़ है, उसको कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, जो एक ग्रीन हाउस गैस है, इसके साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, H2CO3 बनाएगा, ठीक है। तो आपको पूछा जाएगा कि एसिड रेन में कौन सा एसिड बनता है, तो पहला क्या लिखेंगे, नाइट्रिक एसिड बनता है, सल्फ्यूरिक एसिड बनता है। ये मोस्टली ये दोनों ही बनता है ज़्यादातर। ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होता है और ये बहुत पुअर टाइप का एसिड है, H2CO3, ठीक है, कार्बोनिक एसिड। तो ये बातें आपको याद रखनी है कि नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड और आपका कार्बोनिक एसिड। तो मोस्टली दो चीज़ें ज़्यादा ऊपर वाली पूछी जाती है, ये कभी कभी पूछा जा सकता है। ये बातें आपको एसिड वाले टॉपिक से इतनी बातें भी आप याद रखेंगे तो काफ़ी है। हालांकि कुछ कुछ सोर्स और भी हम देख लेते हैं। तो जैसे कि हम इसमें सोर्स को देखेंगे, उसके पहले यहाँ पे थोड़ा सा बेस को देख लेते हैं। तो बेस क्या होता है, बेस का अगर देखते हैं ये स्वाद में कड़वा होता है, बिटर इन टेस्ट, ठीक। और अगर इसको स्पर्श करते हैं तो साबुन जैसा लगता है, सोप जैसा लगता है। तो जैसे कि एसिड क्या करता है, अम्ल को नीला को लाल कर देता है, एसिड हमने पढ़ा था, ठीक है। तो ये क्या करता है, जस्ट उल्टा, ये क्या करता है, रेड लिटमस को क्या कर देता है, नीला कर देता है, रेड को ब्लू कर देता है, ठीक है। बेसिड क्या कर देता है, रेड को ब्लू कर देता है, BRB से याद रख सकते हैं। क्लियर हो गया। अब कुछ जो बेस होता है उनका सोर्स क्या क्या है, जैसे कि हम देखते हैं चूने का जो पानी होता है, चूना पानी जो लाइम वाटर होता है या लाइम स्टोन जो होता है, उसको क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, ठीक है। और कैल्शियम के और कार्बोनेट भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन चूने का पानी जो होता है उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। क्लियर हुआ। और वैसे ही जैसे खिड़की के कांच और साफ करने का जो कुछ ऐसे लाइक जो डिटर्जेंट या क्लीनिंग एजेंट हम यूज़ करते हैं उसमें क्या होता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड होता है। सिमिलरली हम देखते क्या है कि ये जो सोप होता है उसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड भी मिलाते हैं और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी मिलाते हैं। KOH को हम कहते हैं कास्टिक पोटास और सोडियम NaOH को कहते हैं, यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड है ये। तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें क्या है, साबुन में मिलाई जाती हैं, ठीक है। वैसे ही मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड किसमें, दूधिया जो मैग्नीशियम होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को, ठीक है। ये आपके इसके सोर्स हैं, याद रखेंगे। वैसे हम कुछ और सोर्स जो देखने वाले थे वो ये है कि जब बेस के कुछ इसके यूसेज देखते हैं तो सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम क्या करते हैं, हम साबुन, कागज़ या डिटर्जेंट बनाने की में उसके मैन्युफैक्चरिंग में काम आती है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो होता है विरंजक चूर्ण, यानी कि यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर बनाने में उसे यूज़ किया जाता है, ठीक है। CaOCl2 होता है उसका ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला। वैसे ही मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड क्या है, एंटा एसिड बनाने में हम यूज़ करते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड क्या है, कास्टिक सोडा और सीमेंट के मैन्युफैक्चरिंग में काम आता है। तो आपको सीधा सीधा ये आपके बेस से रिलेटेड कुछ पॉइंट है जो एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछे जाने के चांसेस रहते हैं, इसलिए मैंने इसको आपको कवर कराया है। आगे देखते हैं हम कि पीएच स्केल के बेस पे कुछ ऐसे सोर्स जो आपको एग्जाम में बार बार पूछा जा चुका है, ये एक और लिस्ट है, इसे याद रख लें। इस लिस्ट में देखिए सबसे पहले जो नेचुरल सोर्स है, जैसे कि इमली हमने देखा था टार्टरिक एसिड होता है, सेब जो होता है, एप्पल जो होता है उसमें मैलिक एसिड होता है। आपका एप्पल का बगीचा है, बगान है, समझो एप्पल का बगीचा है तो आप समझो आप उसके मालिक हो, तो एप्पल जो होता है उसमें मैलिक एसिड होता है। सिरका हमने देखा एसिटिक एसिड, टोमेटो में ऑक्जेलिक एसिड, ठीक है। और वैसे ही देखते हैं हम कुछ बेस का, जैसे चूना हमने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड देखा, खाने का सोडा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है, एंटा एसिड जो है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, कपड़े धोने का सोडा क्या है, सोडियम कार्बोनेट है, ठीक है। यहाँ पे याद रखेंगे सोडियम कार्बोनेट और यहाँ पे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी हम कहेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे खाने का सोडा है ना, खाने का सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट है और धोने का सोडा सोडियम कार्बोनेट है, ठीक है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम, इसे इस प्रकार लिख सकते हैं NaHCO3, sodium bicarbonate, ठीक है। और धोने का सोडा जो होता है Na2CO3, Na2CO3 याद रखेंगे, इंटू 10H2O जुड़ा होता है। तो कपड़ा धोने के लिए पानी चाहिए कि नहीं, इसलिए 10H2O हमेशा जुड़ा रहता है, ऐसा मान के चलना ट्रिकी मेथड से। क्लियर हो गया।
तो इसके अलावा देखते हैं हम गुड़हल है और लाल गुलाब का जो फूल है, हल्दी है, कचनार के फूल आदि का उपयोग भी हम एसिड बेस जो है इंडिकेटर के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। इसके अलावा हम मेथिल ऑरेंज और फिनोप्थिलीन का भी यूज करते हैं। क्या क्या? मेथिल ऑरेंज और फिनोप्थिलीन का। तो अब हम देखते हैं जो आपका डिफरेंट टाइप के जो सॉल्ट हैं या अलग अलग प्रकार के जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि कास्टिक सोडा है। कास्टिक सोडा का फॉर्मूला आपको पूछ देगा, उसका फॉर्मूला है NaOH, sodium hydroxide को क्या कहते हैं? कास्टिक सोडा भी कहते हैं। सिमिलरली आपको विरंजक चूर्ण या फिर ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। ब्लीचिंग पाउडर तो याद रखेंगे इसका फॉर्मूला है CaOCl2, यहाँ पे ये याद रखें। और उसके बाद देखते हैं बेकिंग सोडा या फिर हम देखते हैं खाने का सोडा, ठीक है। बेकिंग सोडा या खाने का सोडा तो एक ही है उसका फॉर्मूला, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा। क्या पढ़ा कि हमको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कह सकते हैं, NaH जो है CO3 भी कहते हैं, और क्या कहते हैं इसे? सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, याद रखेंगे। ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है और कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखेंगे सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट में। तो NaH होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, है ना। और धोने का सोडा, कपड़ा धोने का सोडा है तो हमेशा उसमें क्या रहेगा, उसमें फॉर्मूला Na2CO3 होगा इंटू 10H2O जोड़ा होता है। मान लो फॉर्मूला नहीं दिया है, सिंपल नाम दिया हुआ है, तो उस केस में ये क्या लिखेंगे, सोडियम कार्बोनेट कहेंगे इसे, सोडियम कार्बोनेट कहेंगे। ये बात है सभी को क्लियर हो गई। तो ये है आपका फॉर्मूला किसका है, वो होता है कि धोने का सोडा, ठीक है, या वॉशिंग सोडा हम कह सकते हैं, वो है sodium carbonate, not by two देख के आप बाइकार्बोनेट मत कर देना, ठीक है। Na2CO3 into 10H2 उसको सोडियम कार्बोनेट कहते हैं। ये बात है सभी क्लियर हुई। लास्ट में देखेंगे कॉपर सल्फेट को और क्या कहा जाता है, नीला थोथा कहा जाता है, CuSO4 को, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब यहाँ पे एक होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में आप जानते होंगे। प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में अगर आप जानते होंगे तो उसका फॉर्मूला क्या है, देखिए POP जिसे कहते हैं, जो घरों में सीलिंग पे लगाया जाता है ना, POP, ठीक है, घरों में जो सीलिंग में लगाया जाता है व्हाइट कलर का, तो वो क्या होता है, पहले वाटर के कांटेक्ट में आता है तो वो थोड़ा सॉफ्ट होता है, जैसे सूख जाता है बहुत हार्ड बन जाता है। तो POP का फुल फॉर्म पूछा जाए तो CaSO4 calcium sulphate into decahydrate half H2O होता है, ठीक है। ये बातें भी आपको याद रखनी है, ये एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। POP का मतलब क्या है, plaster of Paris, plaster of Paris. और क्या किया जाता है याद करिए, कभी किसी का हाथ पैर टूट जाता है तो हम उसमें एक ऐसा स्ट्रक्चर लगाते हैं जो हार्ड रहता है, वाइट कलर का, ठीक है, मतलब वो टूटे हुए भाग पे क्या होता है, चारों तरफ से हम कवर कर देते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस से, फिर हार्ड हो जाता है। जब आपका बोन जुड़ जाएगा उसके बाद उसको फिर हम काट के हटा देते हैं, ठीक है। ये प्लास्टर ऑफ पेरिस समझ में आ गया आप लोगों को। अब आपको मैं कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो आपके एग्जाम में के लिए फिर से बहुत इंपॉर्टेंट होगा, वो होगा that is about the water. Water का फॉर्मूला क्या होता है, H2O होता है। लेकिन आपको मैं पूछूं कि हैवी वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, तो हैवी वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, D2O होता है, ठीक है। D2O यानी भारी जल या हैवी वाटर। तो इसका जो है याद रखेंगे हैवी वाटर या भारी जल। Who discovered this heavy water? Murray. Murray ने डिस्कवर किया था इस भारी जल को, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी है। भारी जल या हैवी वाटर कहाँ पे इंडिया में बनाया जाता है, तो वो है ट्रॉम्बे। ट्रॉम्बे में क्या है, ट्रॉम्बे जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है, ट्रॉम्बे में क्या होता है, ये हैवी जल का वहाँ पे निर्माण किया जाता है। ये इस बात को याद रखेंगे। ट्रॉम्बे कहाँ पे है, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ठीक है, यहाँ पे ही ये बनाया जाता है। ये भी एग्जाम में आ चुका है। अब यहाँ पे वाटर से रिलेटेड जो उसकी प्रॉपर्टीज है वहां से क्वेश्चंस पूछा गया है। मान लो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्या है, H2O, या फिर हम इसे कहते हैं वाटर या जल। अब यहाँ पे इतना आप समझिए, इसमें बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे समझने को आपको मिलेगा, जैसे कि वाटर में क्वेश्चंस क्या पूछा जाता है। वाटर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसे हम क्या कहते हैं, यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, सार्वत्रिक जो है विलायक, सार्वत्रिक विलायक या यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहते हैं। और खास बात की इसका जो है, जो डेंसिटी होता है वो कितना है, 4 डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम होता है। डेंसिटी आप समझते हैं घनत्व, ठीक है। घनत्व बराबर क्या होता है, डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, मास यानी कि द्रव्यमान बटे आयतन, मास अपॉन, ठीक है, वॉल्यूम यानी आयतन। तो आपको इसको घुमा के क्वेश्चन पूछ देगा, ठीक है, density equal to mass upon ये हो जाएगा वॉल्यूम, ठीक है, वी. अगर आपको पूछा जाए कि इसकी डेंसिटी कितने में होती है, 4 डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम होती है। लेकिन अगर आप इसको, इसका आयतन अगर पूछा जाए, वॉल्यूम पूछा जाए कि कितने डिग्री में मिनिमम होती है, ठीक है, तो वो क्या कर रखेंगे कि ये 4 डिग्री पे वाटर का जो है वॉल्यूम सबसे मिनिमम होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखेंगे। वाटर एक ऐसा सॉल्वेंट है जो क्या है, सॉलिड भी मिलता है स्नो या बर्फ के फॉर्म में, लिक्विड भी मिलता है आपको जो नॉर्मल ड्रिंक करते हैं, पीते हैं, और क्या होता है गैस फॉर्म में भी होता है वाटर वेपर, ठीक है। तो ये तीनों ही फॉर्म में होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है। ये वाटर की एक प्रॉपर्टी। अब वाटर जो होता है इसमें दो टाइप की हार्डनेस होती है, ये हार्डनेस याद रखेंगे।
पहला हार्डनेस ये होता है कि टेम्पररी हार्डनेस, इसे अस्थायी कठोरता कहते हैं, अस्थायी कठोरता या टेम्पररी हार्डनेस, ठीक है। वो किसके किसके कारण होती है याद रखेंगे, अभी मैं बताऊंगा। और दूसरा होता है स्थायी कठोरता या परमानेंट हार्डनेस, स्थायी कठोरता या परमानेंट हार्डनेस, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देंगे कि जो अस्थायी कठोरता होता है, देखो हार्डनेस का मतलब क्या है, जब हम वाटर को सोप या डिटर्जेंट के कांटेक्ट में लाते हैं तो इजीली अगर झाग नहीं देगा उस केस में उस कहेंगे वाटर हार्ड है। हार्ड वाटर पीने से बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी होती है, किडनी में स्टोन होने के चांसेस रहते हैं, आपके ऑर्गन्स को वो डिफेक्ट करता है, तो ये बातें हैं बेसिकली। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे वाटर को जब हम साबुन के कांटेक्ट में लाते हैं, ईजिली अगर वो झाग नहीं देता है तो वो क्या है, हार्डनेस उसमें कह सकते हैं। अब एक ऐसा प्रकार का हार्डनेस होता है जो टेम्पररी होता है, तो हम उसे उबाल देते हैं, बॉईल कर देते हैं, तो वो टेम्पररी हार्डनेस चला जाता है, ठीक है। तो टेम्पररी हार्डनेस चला जाता है, लेकिन परमानेंट हार्डनेस जो होता है उबालने पर या बॉईल करने पर नहीं जाता। तो आपको पूछा जाता है कि वाटर की जो हार्डनेस होती है वो किसके कारण होता है, ठीक है। तो वाटर की हार्डनेस होती है दो, किसके किसके, कैल्शियम और मैग्नीशियम, ठीक है, ध्यान देंगे, कैल्शियम और मैग्नीशियम, इन दोनों के क्या है, बाइकार्बोनेट के कारण, इन दोनों के बाइकार्बोनेट, ठीक है, बाइकार्बोनेट के कारण जो होती है टेम्पररी हार्डनेस होती है, और हम बॉईल कर देते हैं तो क्या हो जाता है, वो दूर हो जाता है। वैसे अगर आपको स्थायी कठोरता पूछा जाए, ठीक है, इसमें जो परमानेंट हार्डनेस पूछा जाए तो ये क्या होता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम की, कैल्शियम और मैग्नीशियम की क्या होता है, क्लोराइड और सल्फेट के कारण जो होता है ये परमानेंट हार्डनेस होती है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे परमानेंट हार्डनेस है तो उसे रिमूव कैसे करें, ये तो बॉईल कर दें तो सॉल्व हो जाता है, इसको कैसे सॉल्व करें, तो इसको एक मेथड होता है, उसे हम कहते हैं परम्यूटेड मेथड, ठीक है। इस मेथड से हम क्या कर देते हैं, इसे हम दूर कर सकते हैं इसकी हार्डनेस को। क्लियर हो गया। तो ये बेसिकली इतनी पॉइंट याद रखेंगे वाटर के बारे में, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। किसके किसके कारण होता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट के कारण टेम्पररी हार्डनेस होती है, जो बॉईल कर दे तो सॉल्व हो जाती है, मतलब दूर हो जाती है, रिमूव हो जाती है। लेकिन जब परमानेंट हार्डनेस देखा जाए तो उसमें कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट के कारण होती है, ठीक है, जिसे बॉईल करने पर दूर नहीं होती, रिमूव नहीं होती, उसे परम्यूटेड मेथड के द्वारा उसे रिमूव करते हैं।
ये बातें सभी को क्लियर हो गई, कहीं पे कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब हम देखते हैं कि जो डिफरेंट टाइप की अलग अलग गैस हैं या कंपाउंड हैं, इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बोर्ड पे आप देखिए कि पहला लिया है मस्टर्ड गैस। मस्टर्ड गैस को जो है सबसे पहले फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूज़ किया गया था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूज़ किया गया था। एक्चुअल में मस्टर्ड या सरसों के टाइप की इसकी जो है उसका सुगंध होता है, that's why इसको क्या कहते हैं, मस्टर्ड गैस कहते हैं। और इसमें भी क्या होती है, फफोले पड़ जाते हैं, जहाँ पे भी पड़ा ये मस्टर्ड गैस या कांटेक्ट में आया उस जगह पे होता क्या है कि फफोले पड़ जाते हैं, तो इसलिए वॉर में यूज़ किया गया था। ल्यूसाइड जो होता है, ये भी क्या है, एक प्रकार का एक ऐसा गैस है जिसमें कि हमने यूज़ किया है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। और यहाँ पे भी इसमें क्या होती है कि आंखों में जलन होती है और लाइक फफोले पड़ जाते हैं इसमें स्किन पे, ठीक है। टीयर गैस को भी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूज़ किया गया था, ठीक है, इसलिए याद रखेंगे ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में मस्टर्ड गैस, सेकंड में क्या है ल्यूसाइड यूज़ किया गया था, थर्ड में क्या होता किया गया था टीयर गैस या आंसू गैस, ठीक है। टीयर गैस क्या होता है, CN gas, CN plus CS gas का जो होता है मिक्सचर होता है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है 1 क्लोरो एसीटोफिनॉन और CS का मतलब है 2 क्लोरोबेंजेल्डिहाइड। तो बस CN और CN gas याद रखेंगे, CN और CS gas, ठीक है। अब क्लोरोफॉर्म जो होता है बेसिकली ये एनेस्थीसिया में यूज किया जाता है। इसकी सुगंध लेने पर क्या होता है, CSCl3 basically क्या होता है कि लाइक बेहोशी छा जाती है, निश्चेतक का यूज़ किया जाता है, एनेस्थीसिया के रूप में यूज़ किया जाता है क्लोरोफॉर्म का, याद रखेंगे। आयोडोफॉर्म तो क्या होता है, आयोडीन टिंचर वगैरह जब चोट वगैरह लग जाती है तो लगाते हैं कि नहीं, तो ये क्या है, एंटीसेप्टिक के रूप में, ठीक है, ठीक है, CHI3, ठीक है। क्लोरोफॉर्म हम देखेंगे तो इसमें क्या है कि ये एंटीसेप्टिक के रूप में यूज किया जाता है। एंटीसेप्टिक कौन सा, आयोडोफॉर्म, ठीक। वैसे carbon tetrachloride, carbon CCl4 हम कह सकते हैं, CCl4 का क्या बेसिकली क्या है देखते हैं कि कार्बन टेट्राक्लोराइड किस में यूज किया जाता है, कहीं पे आग लग जाती है तो ये क्या करता है, ये अज्वलनशील है, नॉन फ्लेमेबल है, that's why इसे क्या है कि अग्निशामक के रूप में यूज किया जाता है, आग को बुझाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये फायर एक्सटिंग्विशर जो हम कह सकते हैं अग्निशामक के रूप में यूज किया जाता है कार्बन टेट्राक्लोराइड को। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 1 2 3 4 5 और 6, ठीक है। इसके बाद ऐसे ही एग्जाम में पूछे जाने वाले कुछ और इंपॉर्टेंट कंटेंट यहाँ पे देख रहे हैं, तो ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो देखिए मिक गैस या मिथाइल आइसोसाइनेट CH3NCO, ठीक है, CH3NCO methyl isocyanate है, याद रखेंगे क्या है, मिथाइल आइसोसाइनेट, ठीक है। ये है आपको मिक गैस के बारे में पूछा जाता है। भोपाल गैस ट्रेजेडी जो हुआ था वहां पे कौन सी गैस जो है रिलीज हुई थी, एमिट हुई थी, तो वो हुई थी आपका मिथाइल आइसोसाइनेट। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, याद रखेंगे। सिमिलरली TNT, इसका फुल फॉर्म पूछा जाए तो ट्राई नाइट्रो टॉल्विन, ठीक है, ये आपका इसका फुल फॉर्म है। ये क्या है, एक एक्सप्लोजिव है, एक एक्सप्लोजिव है। वैसे ही हम देखते हैं RDX, RDS का क्या है, research and development explosive, research and development explosive, ये याद रखेंगे, ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये क्या है, ये भी एक्सप्लोसिव है। वैसे ही हम देखते क्या है, एस्पिरिन। एस्पिरिन क्या है, एक पेन किलर है, दर्द निवारक है, ठीक है। इनमें से कौन सा दर्द निवारक है या निवारक, लाइक पेन किलर है, पूछा जा सकता है, तो क्या लिखेंगे, एस्पिरिन। एस्पर्टेम, एस्पर्टेम भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो एस्पर्टेम है एक कृत्रिम आर्टिफिशियल मधुरक है, मतलब मधुरक समझते हैं, स्वीटनेस इसकी बहुत ज़्यादा होती है, स्वीटनिंग एजेंट कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसका जो है मिठास होती है। तो जैसे कई बार क्या था, शुगर या हम सुक्रोज या हम दूसरे ऐसे प्रोडक्ट के जगह हम एक आर्टिफिशियल इस प्रकार का स्वीटनिंग एजेंट मधुरक यूज़ करते हैं, इसका नाम है एस्पर्टेम, ठीक है। बेंजीन, बेंजीन को क्या कहा जाता है, क्वीन ऑफ केमिकल कहा जाता है, ठीक है, रसायनों की रानी, क्वीन ऑफ केमिकल कहा जाता है, ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है। ये बेसिकली आपको वो पॉइंट मैं बता रहा हूँ जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, अलग अलग एग्जाम में पहले भी पूछा गया है और इसलिए इसे मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है। वैसे ही देखते हैं एक दो यूरिया। यूरिया बेसिकली क्या है, एक फर्टिलाइजर है। फर्टिलाइजर को हम देखते हैं तो NH2 NH2 CO NH2 हम इसे कहते हैं यूरिया, ठीक है। ये आपके यूरिया का जो है फॉर्मूला क्या है एक्चुअल में, NH2 CO NH2, हो सकता है फॉर्मूला ना पूछे, लेकिन यूरिया के बारे में बस इतना जाने, ये एक फर्टिलाइजर है जिसमें कि क्या देखते हैं यहाँ पे NH2, दो NH2 जुड़ा होता है NH2 CO NH2 के फॉर्म में। और यहाँ पे हम देखते हैं अगला वो होता है DDT। DDT का फुल फॉर्म, सबसे पहले DDT किस लिए यूज़ किया जाता है, DDT जो है हम देखते हैं पेस्टिसाइड के रूप में यूज़ किया जाता है और एक समय में बहुत ज़्यादा ये मतलब बहुत इफेक्टिव हुआ करता था, लेकिन रेगुलर जो है DDT का यूज़ करने पर लाइक जो डिफरेंट टाइप के जो बैक्टीरिया है, मच्छर हैं या दूसरे छोटे छोटे ऐसे जीव हैं, उस पर क्या हुआ, इसमें म्यूटेशन आ गया, रेजिस्टेंस आ गया अगेंस्ट this DDT. तो अब क्या है, DDT का असर उन पर नहीं होता। लेकिन DDT के बारे में पूछा जाए तो उसका फुल फॉर्म पूछा जाता है Dichloro diphenyl diphenyl trichloroethane, ठीक है, ट्राइक्लोरोएथेन। तो ये है आपका डीडीटी का फुल फॉर्म। और वैसे ही देखो यूजिनॉल, यूजिनॉल क्या होता है, जब भी दांतों में दर्द होता है तो लौंग चबाने पर क्या होता है, वो दांत का दर्द ठीक हो जाता है। या लौंग का ऑयल जो होता है, क्लोव यानी लौंग, तो उसमें क्या होता है कि एक केमिकल पाया जाता है, उसे हम कहते हैं यूजिनॉल। तो लौंग के तेल या क्लोव्स ऑयल में क्या होता है, यूजिनॉल होता है, जो दांत के दर्द में हमको क्या करता है, रिलीफ प्रोवाइड करता है। सो ये केमिस्ट्री के वो पॉइंट आज हमने देखा जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे, है ना। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं कुछ और नए कंटेंट के साथ। तो आज के लिए मुझे विदा दीजिए। Thank you so much, have a nice day.